Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में जनरल साइंस सामान्य विज्ञान के 30 अत्यंत महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखेंगे जो कि सभी एग्जाम्स के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए आप इस वीडियो को स्किप ना करते हुए लास्ट तक जरूर देखें। और दोस्तों, यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको एग्जाम से रिलेटेड डेली वीडियोज़ मिलती रहे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों, आप हमारे साथ इस वीडियो में सॉल्व कर सकते हैं मॉक टेस्ट टाइप का, और लास्ट में आपको अपना आंसर भी, पूरा स्कोर भी कमेंट बॉक्स में सबमिट जरूर करिएगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, लार किसके पाचन में मदद करती है? तो ऑप्शन है वसा, स्टार्च, प्रोटीन, विटामिन। दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी स्टार्च। ठीक है, लार किसके पाचन में मदद करती है? स्टार्च। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सब्जियां जल्दी खराब हो जाती हैं क्योंकि उनमें अधिक मात्रा में क्या होता है? ऑप्शन है शर्करा, जल की, विटामिन की या एंजाइम की। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जल की। ठीक है, क्वेश्चन थर्ड है दोस्तों, पित्त का स्रोत क्या होता है? ऑप्शन है पित्ताशय, यकृत, पित्तवाहिनी, अग्नाशय। तो पित्त का स्रोत होता है दोस्तों यकृत। ठीक है, option B correct. Question third है दोस्तों, क्वेश्चन फोर्थ है, दूध में सबसे बड़ा तत्व क्या होता है? तो ऑप्शन है वसा, खनिज, जल, शर्करा। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन डी शर्करा। दूध में सबसे बड़ा तत्व क्या होता है? शर्करा। क्वेश्चन फिफ्थ है, एंजाइम के प्रोटीन भाग को क्या कहते हैं? ऑप्शन है iso enzyme, halo enzyme, apo enzyme या ये सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों एपो एंजाइम, यानी ऑप्शन सी राइट है। ठीक है, एपो एंजाइम। क्वेश्चन सिक्स है, एंजाइम क्या होते हैं? तो ऑप्शन है दोस्तों स्टेरॉइड, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, लिपिड। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी प्रोटीन। एंजाइम क्या होते हैं? प्रोटीन। क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं, नाइट्रोजन आहार है। ऑप्शन है कार्बोहाइड्रेट, लिपिड, प्रोटीन, लवण। करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी प्रोटीन। नाइट्रोजन आहार होता है प्रोटीन। क्वेश्चन एट्थ है, एमिनो एसिड की आवश्यकता किसके प्रकार, किसके संश्लेषण के लिए होती है? ऑप्शन है लिपिड, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, एल्केलाइड। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रोटीन। ठीक है, तो एमिनो एसिड की आवश्यकता किसके संश्लेषण के लिए होती है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? लिपिड, प्रोटीन। ठीक है, ऑप्शन बी।
क्वेश्चन नाइन्थ है, खट्टे स्वाद के लिए कोशिकाएं जिह्वा के किस भाग में होती हैं? ऑप्शन है अगले, पिछले, पार्श्व, मध्य। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी पार्श्व। ठीक है, खट्टे स्वाद के लिए कोशिकाएं जिह्वा के पार्श्व भाग में होती हैं। क्वेश्चन नंबर दसवां है, मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है। ऑप्शन है oxygen, iron, nitrogen, carbon. Right answer है इसका ऑप्शन है ऑक्सीजन। ठीक है, मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? ऑक्सीजन। दोस्तों इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ ये बार बार पूछे गए हैं और आगामी एग्जाम्स में ये पूछे आ सकते हैं, इसलिए आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वंशागति के अध्ययन से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? ऑप्शन है अनुवांशिकी, शरीर की, कोशिका विज्ञान या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है अनुवांशिकी। ठीक है, वंशागति के अध्ययन से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? अनुवांशिकी। निम्नलिखित में से किसको अनुवांशिकी का पिता कहा जाता है? ऑप्शन है मेंडल, वीजामान, डार्विन, केसी मेहता। तो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन है मेंडल। ठीक है, अनुवांशिकी का पिता किसको कहा जाता है? मेंडल को। जीन शब्द का प्रतिपादन किसने किया? जीन शब्द का प्रतिपादन ऑप्शन है D D Pant, Johanson, Mendel, Darwin. दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जोहानसन। ठीक है, जीन शब्द का प्रतिपादन किसने किया था? जोहानसन ने। तो ऑप्शन बी करेक्ट है। क्वेश्चन फोर्टीन है, जीन्स बने होते हैं। ऑप्शन है आरएनए, प्रोटीनों के, डीएनए के या डीएनए तथा आरएनए के। राइट आंसर होगा दोस्तों इसका ऑप्शन सी डीएनए के। ठीक है, जीन्स बने होते हैं डीएनए के, ऑप्शन सी राइट है। प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किसने किया था? ऑप्शन है खुराना ने, मिलर ने, डार्विन ने या इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका ऑप्शन है खुराना ने। ठीक है, प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किसने किया था? खुराना। क्वेश्चन नंबर सोलह है, अनुवांशिकी उत्परिवर्तन होता है। ऑप्शन है क्रोमोसोम, राइबोसोम, आरएनए या इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन है क्रोमोसोम। अनुवांशिकी उत्परिवर्तन होता है क्रोमोसोम। सेल नाम किस जीव वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम दिया था? ऑप्शन है ब्राउन, रॉबर्ट हुक, फ्लेमिंग, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों रॉबर्ट हुक, यानी ऑप्शन बी करेक्ट है। सेल नाम रॉबर्ट हुक वैज्ञानिक जीव वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम दिया था। क्वेश्चन नंबर अठारह है दोस्तों, कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? ऑप्शन है दोस्तों राइबोसोम, सेंट्रोसोम, गोल्जी का या इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर है ऑप्शन है राइबोसोम। कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? राइबोसोम में।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस है दोस्तों, अस्सी प्रतिशत से अधिक सेल में पाया जाने वाला पदार्थ क्या है? ऑप्शन है दोस्तों जल, खनिज, प्रोटीन, चर्बी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जल। अस्सी प्रतिशत से अधिक सेल में पाया जाने वाला पदार्थ क्या है? जल है। क्वेश्चन नंबर बीस है, पादपों में जल तथा खनिज लवणों का संचालन किसके द्वारा होता है? ऑप्शन है phloem, xylem, cortex, pith. Correct answer हो जाएगा ऑप्शन बी जाइलम। पादपों में जल तथा खनिज लवणों का संचालन जाइलम द्वारा होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, पादपों में बना खाद्य पदार्थ पौधे के विभिन्न अंगों में किसके द्वारा पहुंचता है? ऑप्शन है phloem, cortex, xylem. Right answer हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन है फ्लोएम। पादपों में बना खाद्य पदार्थ पौधे के किस अंग द्वारा पहुंचता है? फ्लोएम द्वारा। क्वेश्चन नंबर बाईस है दोस्तों, पौधों की लंबाई के पौधों की लंबाई में वृद्धि के लिए आवश्यक नहीं है। ऑप्शन है nitrogen, sodium, calcium, phosphorus. Right answer इसका ऑप्शन बी सोडियम। पौधे की लंबाई के लिए पौधे की लंबाई में वृद्धि के लिए आवश्यक क्या नहीं है? सोडियम। ठीक है, option B. Question number twenty three है, प्रकाश संश्लेषण क्रिया में मुक्त होने वाले ऑक्सीजन कहाँ से आती है? ऑप्शन है वायुमंडल, जल, कार्बन डाइऑक्साइड, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी जल। प्रकाश संश्लेषण में क्रिया में मुक्त होने वाले ऑक्सीजन कहाँ से आती है? जल से। पेड़ों की पत्तियों में पाए जाने वाला हरा पदार्थ क्या कहलाता है? ऑप्शन है नाइट्रोजन, क्लोरोफिल, हीमोग्लोबिन, कैल्शियम। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी क्लोरोफिल। ठीक है, पेड़ों की पत्तियों में पाया जाने वाला हरा पदार्थ क्या कहलाता है? क्लोरोफिल। ठीक है, क्लोरोफिल। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, पादप रोगों का सबसे उत्तरदायी कारक कौन है? ऑप्शन है जीवाणु, फफूंदी, प्रोटोजोआ, विषाणु। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फफूंदी। पादप रोगों का सबसे उत्तरदायी कारक कौन सा है? फफूंदी है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है दोस्तों, पेड़ व पौधों का खाना तैयार करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए फोटोसिंथेसिस। ठीक है, प्रकाश संश्लेषण। क्वेश्चन नंबर उनतीस है दोस्तों, खैरा रोग किस फसल से संबंधित है? बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट। धान, गन्ना, ज्वार, मूंगफली। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए धान। ठीक है, खैरा रोग किस फसल से संबंधित है? धान से।